subscribe कर लें और घंटी दबा लें ताकि आप ऐसी वीडियोस मिस न कर पाएं। नमस्कार दोस्तों, भंडार टीवी के इस नए एपिसोड में आप सभी का फिर से स्वागत है। ये फेस पैक 7 दिन आपके चेहरे को चांद की तरह चमका के रख देगा। पाएं चाँद सा खूबसूरत चेहरा। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं चेहरे को गोरा करने का सबसे अद्भुत घरेलू नुस्खा। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो अभी का अभी सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ उसके बाजू के बेल आइकन को दबाइएगा ताकि आप हमारी इस प्रकार की इंटरेस्टिंग और नई वीडियो मिस ना कर पाएं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज का नुस्खा। आज के समय में हर कोई गोरा चेहरा पाना चाहता है दोस्तों, लेकिन हर कोई उसे नहीं पा पाता क्योंकि लोग बताए हुए tips को फॉलो नहीं कर पाते या फिर उन्हें ये सारी चीजें बकवास लगती हैं। मगर रुकिए, एक बात जानना आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि कामयाबी सिर्फ एक दिन में नहीं मिलती, इसमें समय लगता है। इसलिए आज के इस वीडियो में बताई गई चीजें शायद आपकी जिंदगी बदल सकती हैं, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखते रहिए। गोरापन बढ़ाने के लिए मार्केट में कई तरह के ब्यूटी क्रीम मौजूद हैं, लेकिन क्या सभी फायदेमंद हैं? हाँ भी, नहीं भी। लेकिन एक बात भी है कि अगर वो ब्यूटी क्रीम या कोई भी ब्यूटी प्रोडक्ट अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो हो सकता है कि आपको फायदा ना पहुंचाए, लेकिन यह भी सच है कि वो आपके चेहरे को शायद नुकसान पहुंचा सकती है। लेकिन आयुर्वेद या नुस्खों में यह बात बिल्कुल विपरीत है दोस्तों, क्योंकि अगर ये आपको फायदा ना पहुंचाए तो ये नुकसान भी बिल्कुल नहीं पहुंचाएंगे आपको, क्योंकि इसमें इस्तेमाल की गई चीजें बिल्कुल नेचुरल होती हैं। इसलिए अगर आप भी चेहरा सुंदर बनाना चाहते हैं तो यहां बताई हुई चीजों को ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले एक कटोरी और चम्मच लेकर के आपको यहाँ पहली चीज जो डाल लेनी है दोस्तों वो है मुल्तानी मिट्टी। यह है मुल्तानी मिट्टी, आपको इस प्रकार से इसका पेस्ट बना लेना है। यह आपको किसी भी किराने की दुकान में आसानी से मिल जाएगी। आपको मुल्तानी मिट्टी लगभग एक चम्मच या फिर अगर आप 2 या 3 लोगों के लिए बना रहे हैं तो उस प्रकार से आप मात्रा ज्यादा कर सकते हैं, सिर्फ मात्रा बढ़ा लीजिएगा। आपको मुल्तानी मिट्टी इस प्रकार से लेकर के एक कटोरी में ले लेनी है। उसके बाद यहां पर आपको जो दूसरी चीज प्रयोग में लानी है दोस्तों वो है कच्चा दूध। आपको कच्चे दूध का प्रयोग करना है दोस्तों। कच्चा दूध आपको ले लेना होगा यहां पर लगभग एक चम्मच के आसपास। लगभग एक चम्मच के आसपास कच्चा दूध डालने के बाद आपको यहाँ जो तीसरी चीज प्रयोग में लानी है जो कि आपके चेहरे को एक नया नूर, गोरापन बढ़ाने में कारगर रहेगी, जो कि आपके चेहरे को गोरापन और साथ ही साथ आपके चेहरे को सुंदर बनाएगी, वो है दोस्तों ऑलिव ऑयल। आपको ऑलिव ऑयल का प्रयोग करना है। तो ये इस प्रकार का ऑलिव ऑयल आपको ले लेना है, या आपको किसी भी किराने की दुकान में आसानी से मिल जाएगा। आपको ऑलिव ऑयल की मात्रा ज्यादा नहीं रखनी दोस्तों, थोड़ी सी मात्रा आपको ऑलिव ऑयल की यहां पर लेनी होगी।
यहां पर आपको ऑलिव ऑयल लगभग 4 से 5 बूंद इस प्रकार से डाल लेने हैं। हमारा फेस पैक बन चुका है। इसे लगाना कैसे है ये चलिए जानते हैं। इसे लगाने के लिए आपको अपने चेहरे को गर्म पानी या फिर गुनगुने पानी से धोना है, जिससे आपका चेहरा बिल्कुल साफ हो जाएगा। उसके बाद आपको इसे अपने चेहरे पर आधे घंटे तक लगा करके रखना है, क्योंकि अगर आप इसे आधे घंटे तक लगाएंगे तभी आपको कुछ अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। दोस्तों, एक दिन दो दिन प्रयोग करने से कुछ नहीं होगा, मैं पहले बता दूं। इसका प्रयोग आपको लगभग लगभग 10 से 15 दिनों तक करना होगा। रोजाना नहीं करिएगा, आपको जब भी फ्री टाइम मिले आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। आप हर दूसरे दिन ऐसा अल्टरनेटिव, ये मैं आपको बता रहा हूं, आप हर दूसरे दिन आप इसे अपने चेहरे पर लगा सकते हैं आधे घंटे के लिए, वो भी नहाने से पहले। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मुफ्त है। सब्सक्राइब कर लें, उसके बाजू के बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि आप इस प्रकार की हमारी नई और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिस ना कर पाए। मिलता हूं आपसे दूसरे वीडियो में किसी और नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।